बिहार की जनता को भरोसा नहीं रह गया है। नीतीश कुमार भरी विधानसभा में प्रोसीडिंग का अंग है, मिट्टी में मिल जाएँगे और भाजपा से कभी नहीं मिलेंगे, ऐसा बयान वो दे चुके हैं। तो उनका जो विपक्ष वाले बोलते हैं पलटू राम वाली स्थिति हो गई है। अभी उत्तर प्रदेश के चुनाव में उनके पार्टी वाले पहले भाजपा से हिस्सा मांग रहे थे, हिस्सा नहीं मिला तो मजबूती से चुनाव लड़े और हमको लग रहा है कहीं 2000 वोट भी नहीं मिला, 1000 के नीचे ही सीमित।
पर्दे के पीछे बड़ा खेल हो रहा है हाजीपुर में विधान परिषद चुनाव में चाचा पशुपति कुमार पारस के उम्मीदवार को हराने के लिए। नमस्कार, आप देख रहे हैं सिटी पोस्ट और मैं हूँ अभिषेक मिश्रा। बिहार की राजनीति में बहुत कुछ पक रहा है, बहुत कुछ उबल रहा है, उफन रहा है और जिसके बाहर आने की संभावना लगातार बढ़ती जा रही है और जाहिर तौर पर कुछ उबल रहा है, उफन रहा है तो वो बाहर आएगा ही। बिहार की राजनीति के लिहाज से कल का दिन भी बड़ा दिन रहा है। बीजेपी के प्रदेश अध्यक्ष डॉक्टर संजय जायसवाल की मुलाकात होती है अपनी ही पार्टी के बड़े नेता और डिप्टी सीएम तारकिशोर प्रसाद से, और उसके बाद बिहार के पूर्व सीएम जीतन राम मांझी के घर पर डॉक्टर संजय जायसवाल पहुँच जाते हैं। वहाँ मांझी से आधे घंटे मिलते हैं। फिर खबर आती है कि विजय सिन्हा जो विधानसभा के स्पीकर हैं उनको दिल्ली तलब किया गया है और वो देर शाम या कह सकते हैं रात में दिल्ली के लिए रवाना हो जाते हैं। दिल्ली बहुत कुछ तय कर रही है बिहार में। दिल्ली के रिमोट से बिहार चल रहा है या दिल्ली से दिल्ली में बहुत कुछ रणनीति तय हो रही है। तो बिहार की राजनीति में क्या वाकई बड़ा खेल होने वाला है, इसको समझने की कोशिश करेंगे और दूसरे राजनीतिक सवालों पर बात करेंगे। हमारे साथ लोक जनशक्ति पार्टी रामविलास के प्रदेश अध्यक्ष राजू तिवारी सर हैं। सर, लंबे वक्त से लंबे वक्त बाद आपसे मुलाकात हो रही है, लेकिन ये खिचड़ी लगातार पक रही है। हमने जो बताया, क्या चल रहा है? आप दावा करते रहे कि मध्यावधि चुनाव होगा।
नहीं नहीं, देखिए, हमारे नेता दावा किए हैं और हमारे नेता का स्पष्ट कहना है कि मध्यावधि चुनाव होगा। रही बात भारतीय जनता पार्टी के नेताओं का, मान लीजिए प्रदेश अध्यक्ष अगर जाते हैं डिप्टी सीएम क्या, तो ये तो उनकी पार्टी का अंदरूनी मामला है और बड़े नेताओं की आपस में बैठक होती है, इस पर कोई कमेंट की बात नहीं बनती है। और जहाँ तक महा विधानसभा अध्यक्ष जी की बात कर रहे हैं, वो अगर गए हुए हैं दिल्ली तो दिल्ली भारतीय जनता पार्टी का हेडक्वार्टर है, राष्ट्रीय कार्यालय है, दिल्ली में बड़े शीर्ष के नेता बैठते हैं, तो ये तो एक रूटीन होगा पार्टी का, इसमें कोई क्या कमेंट करने की आवश्यकता है।
दिल्ली में एक जगह है बारह जनपद, वहाँ पर एक बंगला है लोक जनशक्ति पार्टी रामविलास के सुप्रीमो चिराग पासवान का, और उस बंगले के अंदर की तस्वीरें रोज सामने आती हैं। चिराग पासवान रोज़ किसी न किसी नेता से, अपनी पार्टी के कार्यकर्ता से मुलाकात करते हैं और उसकी तस्वीर को सोशल मीडिया पर साझा किया जाता है। बहुत सामान्य बात लगती है, लेकिन एक तस्वीर, एक मुलाकात की तस्वीर सामने आई और उस मुलाकात को लेकर बड़ा बवाल है। मुलाकात होती है मुजफ्फरपुर के जो सांसद हैं बीजेपी के अजय निषाद और लोक जनशक्ति पार्टी के राष्ट्रीय अध्यक्ष चिराग पासवान के बीच। सोशल मीडिया पर कई जगह मैंने ये पोस्ट भी देखा। मैं नहीं जानता जेडीयू नाराज़ है कि नहीं, लेकिन लोग लिख रहे हैं कि इससे जेडीयू बड़ी नाराज़ है और इसके बाद ही चिराग जी ने यह फैसला लिया कि बोचहां सीट नहीं लड़ेंगे। परोक्ष गठबंधन बीजेपी के साथ।
नहीं नहीं, देखिए ऐसी बात नहीं है। आपको मैं स्मरण करा दूँ कि हमारे नेता के पिताजी स्वर्गीय रामविलास पासवान जी का और अजय निषाद जी के, अजय जो निषाद जी हैं, उनके पिताजी का एक बहुत बड़ा बढ़िया संबंध रहा, चूँकि उनका मूल घर हाजीपुर है और अजय जी जो आपके मुजफ्फरपुर के सांसद हैं, उनसे घरेलू उनका रिश्ता है। तो आप फोटो साझा हुआ इधर देख रहे हैं, लेकिन अक्सर मिलना जुलना होता रहता है। तो कहीं राजनीति की बात से अलग हट कर के भी एक पारिवारिक रिश्ता होता है, उस दरमियान मुलाकात हुई है। इसका राजनीतिक कयास लगा जा, लगाया जाना मेरे हिसाब से ठीक नहीं है। हम लोग की पार्टी शुरू में ही हम लोग अपने राष्ट्रीय अध्यक्ष से मार्गदर्शन लिए थे कि चुनाव लड़ना है कि नहीं लड़ना है। तो वहाँ पर हमारे राष्ट्रीय अध्यक्ष ने बोला कि नहीं, ये चुनाव बोचहां का उपचुनाव हम लोग चुनाव नहीं लड़ेंगे, वो निर्णय हुआ है और बोचहां का उपचुनाव नहीं लड़ने का निर्णय हुआ है। बाकी रही बात किसी के समर्थन या किसी का विरोध करने की बात ऐसी नहीं है, हम लोग चुनाव नहीं लड़ेंगे।
एक तस्वीर आई है बिहार के मुख्यमंत्री नीतीश कुमार और प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के बीच की। नरेंद्र मोदी का अभिवादन कर रहे हैं बिहार के मुख्यमंत्री नीतीश कुमार और तस्वीर को लेकर बड़ा शोर है। जिस तरह से नीतीश कुमार झुककर अभिवादन कर रहे हैं, अलग अलग बातें कही जा रही है। उस तस्वीर को आप कैसे देखते हैं?
देखिए, नीतीश कुमार जी की बात पर बिहार की जनता को भरोसा नहीं रह गया है। नीतीश कुमार भरी विधानसभा में प्रोसीडिंग का अंग है, मिट्टी में मिल जाएंगे और भाजपा से कभी नहीं मिलेंगे, ऐसा बयान वो दे चुके हैं। तो उनका जो विपक्ष वाले बोलते हैं पलटू राम वाली स्थिति हो गई है। अभी उत्तर प्रदेश के चुनाव में उनके पार्टी वाले पहले भाजपा से हिस्सा मांग रहे थे, हिस्सा नहीं मिला तो मजबूती से चुनाव लड़े और हमको लग रहा है कहीं 2000 वोट भी नहीं मिला, 1000 के नीचे ही सीमित रह गए। अब वो गए थे, किस वजह से गए थे ये तो नीतीश कुमार ही बता सकते हैं। रही बात की आप देखे होंगे बिहार के चुनाव में, बिहार की राजनीति में कि जब प्रधानमंत्री नरेंद्र भाई मोदी ओथ लिए थे तो ये गुस्से में जीतन राम मांझी को बनाए थे कि उनके कैबिनेट में हमको न जाना पड़े, और फिर यू टर्न लेके बन गए। तो इनका पलटने का इतिहास रहा है। बिहार की जनता उनको रिजेक्ट कर दी है और बिहार में आज की डेट में कानून व्यवस्था नहीं रह गई है। आप देख रहे होंगे उनके गठबंधन के ही विधायक उनके साम्राज्य पर प्रश्नवाचक चिन्ह लगा रहे हैं। तो बिहार में अभी सब कुछ ठीक नहीं है। बिहार की जनता नीतीश के कुशासन से ऊब चुकी है, ये स्पष्ट है।
एक सवाल यह भी है सर कि जिस तरीके से आपने बोचहा पर उम्मीद, बोचहा सीट पर उम्मीदवार नहीं उतारा, ये ठीक है। चिराग पासवान ने हाजीपुर में कहा था कि चाचा को यहाँ से उम्मीदवार बनाकर गलती हुई और अगला चुनाव मैं लोकसभा का यहीं से लड़ूंगा। इसके बाद विधान परिषद में उम्मीदवार भी हाजीपुर से आप नहीं उतारते हैं चाचा पशुपति कुमार पारस के खिलाफ।
नहीं नहीं, देखिए, ऐसा कोई चिराग जी का बयान नहीं है कि मैं हाजीपुर से चुनाव लड़ूंगा। वहाँ जो जनसैलाब था, उन लोगों का डिमांड था कि आप हाजीपुर से लड़िए, चूँकि हमारे नेता स्वर्गीय रामविलास पासवान जी का एक तरह से कहिए कर्म क्षेत्र और हाजीपुर से एक दूसरा रिश्ता था। तो ऐसी परिस्थिति वहाँ की जनमानस का ये था कि आप यहाँ से चुनाव लड़िए। बाकी निर्णय चिराग पासवान जी लेंगे हमारे नेता कि कहाँ से लड़ना नहीं लड़ना है, ये अभी बात की बात है। वहाँ के हमारे नेता कहीं ऐसा बयान नहीं दिए होंगे, आप कहीं नहीं प्रूफ कर सकते हैं कि हाजीपुर से चुनाव लड़ेंगे। हाजीपुर में उनके पिता का नहीं, देखिए खबरों का, खबरों की बात मैं नहीं हूँ, चूँकि मैं वहाँ पर था और मैं वहाँ का प्रत्यक्ष गवाह हूँ।
नहीं, तमाम वेबसाइट्स पर खबरें चली।
खबरों पर उतना भरोसा मैं नहीं करता हूँ। खबर अच्छी भी आती है, खबर निगेटिव भी आती है, पॉजिटिव भी आती है, लेकिन मैं आपको स्पष्ट बता दूं कि वहाँ के जनमानस का चाह है कि चिराग पासवान जी आए, चूँकि रिश्ता चिराग जी का भी अटूट रिश्ता है, हृदय का रिश्ता है हाजीपुर के सभी घर घर से।
आखिरी सवाल है कि आप एक अच्छे रणनीतिकार भी माने जाते हैं, पार्टी के प्रदेश अध्यक्ष भी हैं। स्क्रिप्ट लिखी है आपने चाचा पशुपति कुमार के उम्मीदवार को मात देने की, ऐसी जानकारी, ऐसी खबर है। और पर्दे के पीछे बड़ा खेल हो रहा है हाजीपुर में विधान परिषद चुनाव में चाचा पशुपति कुमार पारस के उम्मीदवार को हराने के लिए।
देखिए, चाचा पशुपति पारस जी जिसको टिकट दिए हैं वो उनके दल का नहीं था, दल की प्राथमिक सदस्य भी नहीं थे। मैं आज भी कहता हूं कि वो इनके दल के नहीं है। वो चुनाव अगर एक तो जीतेंगे भी नहीं, अगर जीत भी जाएंगे तो वो इनके दल के नहीं है। अब उसमें क्या हुआ है नहीं हुआ है आप लोग भी जानते हैं। रही बात वहाँ हमारी स्क्रिप्ट ऐसी कोई नहीं लिखी गई है। चुनाव हम लोग लड़ रहे हैं, वहाँ मजबूती से लड़ रहे हैं, और जहाँ चुनाव नहीं लड़ रहे हैं वहाँ हम लोग साइलेंट हैं। एक जगह सुमन महासेठ है मधुबनी में, वहाँ हम हमारे नेता हम कल परसों में जाएंगे और वहाँ सुमन महासेठ जो निर्दल प्रत्याशी हैं उनको हमारी पार्टी वहाँ समर्थन करेगी, अपना उनको उनको जिताने के लिए अपने कार्यकर्ताओं से अपील।
तो हाजीपुर से उम्मीदवार तो आपने नहीं उतारा है ना?
नहीं, हाजीपुर से उम्मीदवार नहीं उतारे हैं, स्वाभाविक है नहीं उतारे हैं। अब हाजीपुर के हमारे कार्यकर्ता, हमारे जो आ, सब लोग हैं वो निर्णय लेंगे अच्छा निर्णय लेंगे, भरोसा रखिए।
हराने की स्क्रिप्ट नहीं लिखी जा रही है,
नहीं नहीं, देखिए, किसी को हराने की बात अब लोक जनशक्ति पार्टी नहीं करती है, हम जीतने की बात करते हैं, निगेटिव बात पर मत जाइए।
जीतने की बात करते। तो चलिए, निगेटिव राजनीति, नकारात्मक सियासत लोक जनशक्ति पार्टी रामविलास अब नहीं करती है। कई सवालों पर बातचीत और बड़े महत्वपूर्ण सवालों पर बातचीत, खासकर बिहार की राजनीति का जो घटनाक्रम है, उन घटनाक्रम से उपजे हुए जो महत्वपूर्ण सवाल हैं उन पर बातचीत लोक जनशक्ति पार्टी रामविलास के प्रदेश अध्यक्ष राजू तिवारी सर से। और जाहिर तौर पर आपको ये इंटरव्यू पसंद आया होगा। बहुत बहुत धन्यवाद।